नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जैक बोर्ड दसवीं बारहवीं के नतीजे जून के आखिरी सप्ताह तक। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल के दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षा अप्रैल महीने में ही खत्म हो चुकी है। स्टूडेंट अब बेसब्री से रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं। बता दें, परीक्षा परिणामों को लेकर ताज़ा अपडेट यह है कि दोनों ही कक्षाओं का रिजल्ट जून के आखिरी सप्ताह तक आने की संभावना है। हालांकि बोर्ड ने इस बारे में कोई आधिकारिक सूचना नहीं दी है, लेकिन सूत्र बता रहे हैं कि जून के अंत तक परिणाम घोषित कर दिए जाने की संभावना है। जैक अध्यक्ष डॉक्टर अनिल कुमार महतो का कहना है कि कई जिलों में अब भी मूल्यांकन का कार्य चल रहा है। जिन जिलों में कॉपी के मूल्यांकन का काम पूरा हो गया है, उन जिलों के डाटा टेबुलेशन के लिए भेज चुके हैं। dumka, साहेबगंज में मूल्यांकन का काम अब भी चल रहा है। पंचायत चुनाव की वजह से परीक्षा के परिणाम को घोषित करने में समय लग रहा है। चुनाव की वजह से मूल्यांकन कार्य में बाधा आई है, लेकिन जून के आखिरी सप्ताह तक जैक की कक्षा दसवीं और बारहवीं के नतीजे घोषित हो सकते हैं। Jharkhand में गर्मी का कहर लगातार जारी है। हालात ऐसे हैं कि राज्य के अधिकतर जिलों का तापमान 40 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया जा रहा है। मौसम विज्ञान केंद्र की माने तो राज्य में मानसून 12 जून से 15 जून के बीच दस्तक दे सकता है, लेकिन मानसून के आने के पहले पूरे राज्य में नमी बनी हुई है। मौसम विभाग का पूर्वानुमान 9 जून को राज्य के उत्तर पश्चिमी भागों में कहीं-कहीं लू चल सकती है। वहीं राजधानी रांची की बात करें तो यहाँ का पारा भी 11 जून तक 40 डिग्री सेल्सियस के पास रहेगा। सर्वजन पेंशन योजना का शुभारंभ। Jharkhand के सीएम Hemant सोरेन ने गुमला में आयोजित पेंशन वितरण सह जागरूकता कार्यक्रम में कहा है कि राज्य गठन के बाद ऐसा पहली बार हो रहा है जब Jharkhand के सभी योग्य लाभुकों को सर्वजन पेंशन योजना का लाभ दिया जा रहा है। जो पदाधिकारी इसमें सहयोग नहीं करेंगे उसकी नौकरी जाएगी। हर माह की पाँच तारीख तक पेंशन मिल जानी चाहिए, ऐसा नहीं होने पर जिम्मेवार दंडित होंगे। पूर्व में सीमित संख्या में लाभुकों को पेंशन देने की बाध्यता को राज्य सरकार द्वारा समाप्त करने का प्रतिफल है कि अब तक पेंशन से वंचित राज्य के योग्य लाभुक सरकार द्वारा लागू की गई सर्वजन पेंशन योजना से आच्छादित हो रहे हैं। सभी छूटे हुए वृद्ध, विधवा, निराश्रित महिला, दिव्यांगजन, आदिम जनजाति एवं एचआईवी एड्स पीड़ित को योजना से जोड़ने की प्रक्रिया जारी है। Hemant सरकार ने टेलीकॉम कंपनी को दिया शिक्षक बहाली का ठेका। Jharkhand हाई कोर्ट के जस्टिस राजेश शंकर की अदालत में दिव्यांग बच्चों को पढ़ाने के लिए सरकारी स्कूलों में रिसोर्स शिक्षक की नियुक्ति मामले में सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान अदालत ने इस मामले में जेईपीसी और राज्य सरकार से जवाब मांगा है। अदालत ने जेईपीसी से पूछा है कि टेलीकॉम सेक्टर में काम करने वाली कंपनी को रिसोर्स शिक्षक नियुक्ति का टेंडर कैसे दे दिया।
उक्त कंपनी के पास शिक्षकों को नियुक्ति करने का कोई अनुभव नहीं है। अदालत ने इस मामले में टेंडर पाने वाली जेएमडी सर्विस कंपनी को नोटिस जारी किया है। इस मामले में अगली सुनवाई चार सप्ताह बाद होगी। इस संबंध में गोवर्धन मिंज सहित ग्यारह अन्य की ओर से हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की गई है। कोर्ट ने पूछा, पूजा सिंघल जी जेल में कोई परेशानी तो नहीं? भ्रष्टाचार के संगीन आरोपों में प्रवर्तन निदेशालय द्वारा गिरफ्तार की गई Jharkhand की पूर्व खान सचिव आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल जेल में कैसे जिंदगी काट रही है, यह उसने आज अदालत को बताया। बता दें, रांची के विशेष ईडी कोर्ट में हाजिरी के दौरान जब जज ने पूछा, पूजा जी जेल में किसी तरह की कोई परेशानी तो नहीं, तो इसके जवाब में पूजा सिंघल कुछ देर के लिए भावुक हो गई। भर्राए गले से उन्होंने जज साहब से कहा, जी नहीं, जेल में कोई दिक्कत परेशानी नहीं है। बहरहाल सुनवाई के बाद एक बार फिर से ईडी की विशेष अदालत ने मनी लॉन्ड्रिंग और मनरेगा घोटाला के मामले में जेल भेजी गई आईएएस पूजा सिंघल की न्यायिक हिरासत की अवधि चौदह दिन के लिए बढ़ा दी है। इस मामले में अदालत ने अब अगली पेशी की तारीख 22 जून की है। Jharkhand की उनासी हजार रसोइयों के बीच कुकिंग कंपटीशन। Jharkhand के उनासी हजार से अधिक रसोइयों के बीच कुकिंग कंपटीशन कराया जाएगा। इस प्रतियोगिता का आयोजन प्रखंड, जिला एवं राज्य स्तर पर होगा। कुकिंग कंपटीशन का मकसद रसोइयों में मिड डे मील को स्वादिष्ट व पौष्टिकता से भरपूर बनाने के लिए प्रेरित करना है। इसका लाभ सरकारी स्कूलों के बच्चों को होगा। उन्हें स्वादिष्ट के साथ साथ पौष्टिक भोजन उपलब्ध कराया जा सकेगा। आपको बता दें कि प्राथमिक स्कूलों में छप्पन हज़ार एक सौ एक एवं उच्च प्राथमिक स्कूलों में तेईस हज़ार एक सौ पचासी महिला रसोइया कार्यरत हैं। कुकिंग कंपटीशन का ऐसा होगा आयोजन। Jharkhand के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा कुकिंग कंपटीशन कराया जाएगा। बताया जा रहा है कि सबसे पहले कुकिंग कंपटीशन प्रखंड स्तर पर आयोजित की जाएगी। इसमें उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाली महिला रसोइया जिला स्तर की प्रतियोगिता में हिस्सा लेगी। इसमें सफल प्रतिभागी राज्य स्तरीय कुकिंग कंपटीशन में भाग लेगी। बता दें, केंद्र सरकार ने पीएम पोषण योजना में चालू वित्तीय वर्ष के लिए छह सौ सतहत्तर करोड़ रुपए के बजट की स्वीकृति दी है। इसके तहत चार सौ सत्ताईस करोड़ रुपए केंद्र सरकार जबकि दो सौ पचास करोड़ रुपए राज्य सरकार वहन करेगी। पूजा सिंघल को अदालत ने 22 जून तक हिरासत में भेजा। मनरेगा घोटाला और मनी लॉन्ड्रिंग मामले में गिरफ्तार Jharkhand की आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल की फिर से ईडी कोर्ट में पेश हुई, जिसमें ईडी के स्पेशल कोर्ट में सुनवाई के बाद उन्हें फिर से 22 जून तक बिरसा मुंडा केंद्रीय कारागार में भेज दिया गया। इससे पहले ईडी उन्हें तीन बार रिमांड पर ले चुका है। ज्ञात हो कि Jharkhand सरकार ने पहले ही उनके पद से उन्हें निलंबित कर दिया है। गौरतलब है कि तकरीबन एक माह पहले ईडी ने पूजा सिंघल के आवास समेत देश के 20 से ज़्यादा ठिकानों पर छापेमारी की थी।
Jharkhand प्राथमिक शिक्षक नियुक्ति परीक्षा में मातृभाषा में 30 प्रतिशत अंक जरूरी। Jharkhand में सहायक आचार्य नियुक्ति नियमावली की अधिसूचना जारी हो गई है। इसके तहत राज्य में प्राथमिक व मध्य विद्यालय में शिक्षक नियुक्ति के लिए अभ्यर्थियों को मातृभाषा में पास होना अनिवार्य होगा। पास मार्क्स तीस फीसदी है। इसके साथ ही जनजातीय व क्षेत्रीय भाषा की भी परीक्षा देनी होगी। इसके अनुसार कक्षा एक से पाँच व छः से आठ दोनों में शिक्षक नियुक्ति के लिए अभ्यर्थी को मातृभाषा में परीक्षा पास होना अनिवार्य है। मातृभाषा का निर्धारण मैट्रिक परीक्षा के अनुरूप होगा। भगवान बिरसा मुंडा का सपना हुआ पूरा। 9 जून को भगवान बिरसा मुंडा का शहादत दिवस है। भगवान बिरसा मुंडा की जयंती हर वर्ष 15 नवंबर को एवं पुण्यतिथि हर वर्ष 9 जून को मनाया जाता है। जब से Jharkhand राज्य अलग हुई है तब से अब तक इनकी जयंती एवं शहादत दिवस एक औपचारिकता सा लगने लगा है। मन में सवाल खड़ा होता है कि जिस भारत का सपना, जिस Jharkhand का सपना भगवान बिरसा मुंडा ने देखा था, क्या आज वही भारत है? क्या आज वही Jharkhand है? Jharkhand के जल, जंगल और जमीन पर नज़र डालने के बाद ऐसा लगता है कि भगवान बिरसा का सपना अधूरा रह गया है। जेवलिन थ्रो में शिवांकुर ने जीता gold. Bokaro Delhi public school के बारहवीं के छात्र शिवांकुर सूर्यवंशी ने राज्य स्तरीय एथलेटिक्स प्रतियोगिता में अपनी प्रतिभा का दमखम दिखाया है। जमशेदपुर स्थित जेआरडी टाटा स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स में आयोजित सोलहवें Jharkhand junior state athletics championship में शिवांकुर ने स्वर्ण पदक जीतने का गौरव हासिल किया। बता दें, चैंपियनशिप के तहत आयोजित जेवलिन थ्रो स्पर्धा की अंडर 18 कैटेगरी में उसने पूरे Jharkhand में पहला स्थान प्राप्त कर एक बार फिर से अपने स्कूल और बोकारो इस्पात नगर को गौरवान्वित किया है। सरायकेला जेल में 80 साल के बुजुर्ग कैदी की हार्ट अटैक से मौत। Jharkhand की सरायकेला जेल में बुजुर्ग कैदी दोगलू लोहरा 80 वर्षीय के हार्ट अटैक से मौत हो गई है। मृतक का मेडिकल बोर्ड गठित कर पोस्टमार्टम कराया गया। बताया जा रहा है कि सरायकेला जेल में बुधवार को नाश्ता करने के बाद बुजुर्ग कैदी दोगलू लोहरा टहलने लगा। इसके बाद बेड पर बैठा, फिर अचानक लेट गया और उसका हाथ एवं पैर हिलने लगा। तुरंत जेल प्रशासन द्वारा एंबुलेंस से सरायकेला सदर अस्पताल लाया गया, जहां चिकित्सकों ने मृत घोषित कर दिया। भगवान जगन्नाथ रथ यात्रा की तैयारी तेज। भगवान जगन्नाथ एक जुलाई को भक्तों को दर्शन देंगे और नगर भ्रमण करेंगे। महाप्रभु भगवान जगन्नाथ की रथ यात्रा इस साल एक जुलाई को निकलेगी। रथ की सजावट के लिए उड़ीसा के पिपली से विशेष कपड़ा मंगाया गया है। भगवान जगन्नाथ बड़े भाई बलभद्र और बहन सुभद्रा के साथ जगन्नाथ मंदिर से मौसी बाड़ी श्री राम मंदिर जाएंगे। रथ यात्रा के पूर्व सूर्योदय के साथ मंगल आरती होगी। वहीं दोपहर को नवग्रह पूजा अर्चना व हवन होगा।
निशिकांत दुबे का दावा, मंत्री मिथिलेश गए काम से। भाजपा सांसद निशिकांत दुबे ने बड़ा दावा किया है। उन्होंने ट्विटर पर नई जानकारी साझा करते हुए लिखा है कि Jharkhand के मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने ठेकेदारी की बात चुनाव आयोग को नहीं बताई। अब उनकी सदस्यता समाप्ति का नोटिस भारत निर्वाचन आयोग भेज रहा है। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर लगातार आक्रामक रवैया अपनाने वाले भाजपा सांसद ने इसके साथ ही गढ़वा के उपायुक्त पर भी कार्रवाई की उम्मीद जताई है। निशिकांत दुबे ने अपने ट्वीट में लिखा, Jharkhand के मंत्री मिथिलेश ठाकुर जी ने ठेकेदारी के बाद चुनाव आयोग को नहीं बताई, अब उनकी सदस्यता समाप्ति का नोटिस केंद्रीय चुनाव आयोग भेज रहा है। शिक्षकों का होगा दूसरे जिलों में तबादला। सरकारी स्कूलों में कार्यरत शिक्षकों के अपने जिले के दूसरे स्कूलों या अंतर जिला स्थानांतरण का रास्ता साफ हो गया है। निर्धारित शर्तें पूरी करने वाले शिक्षकों का अंतर जिला स्थानांतरण हो सकेगा। राज्य सरकार ने इसे लेकर वर्ष 2019 में लागू नीति में संशोधन किया है। बुधवार को इस संबंध में अधिसूचना जारी कर दी गई है। इसके तहत अब शिक्षकों का स्थानांतरण जून माह की बजाय दिसंबर माह में होगा। वही स्थानांतरण की प्रक्रिया ऑनलाइन के अलावा जरूरत पड़ने पर मैनुअल भी पूरी की जा सकेगी। स्थानांतरण के लिए किसी भी जोन में आवेदन के समय उक्त कैलेंडर वर्ष की एक फरवरी को लगातार पाँच वर्षों या उससे अधिक समय की सेवा दे चुके शिक्षक किसी भी अन्य जोन में स्थानांतरण हेतु आवेदन दे सकेंगे। धन्यवाद।